हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग। तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने नॉर्मल फ़ोन या डीएसएलआर से क्लिक किया गया फोटो को 8K quality में कन्वर्ट कर सकते हो। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर से देखना और चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो नॉर्मल फोटो की क्वालिटी को 8K में कन्वर्ट करना लिटरली काफ़ी ज़्यादा आसान होने वाला है, क्योंकि हम एक एआई का यूज़ करेंगे जो कि हमारी फ़ोटो की क्वालिटी को सिर्फ एक क्लिक में इंक्रीज़ कर देगा। तो कौन सा एआई है एंड कैसे क्या करना है सारा चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते। सो, सबसे पहले आपको अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। क्रोम ब्राउज़र जो कि हर एक मोबाइल में होता है, आपके मोबाइल में भी ज़रूर से होगा, तो इसे आप ओपन करना, कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। Then आपको यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है के आर ई ए, ठीक है, यही इस एआई का नाम है। तो आप ये यहाँ पे सर्च करना के आर ई ए, लास्ट में आप चाहो तो एआई लिख सकते हो एंड उसके बाद सर्च कर देना है। सर्च करोगे स्टार्टिंग में ही इसका ये जो वेबसाइट है वो आ जाएगा। Then आप इसके ऊपर क्लिक कर देना, यहाँ आप क्लिक करोगे then ये ओपन हो जाएगा एंड आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जहां पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद इनहेंस का एक ऑप्शन दिख जाता है, जैसे कि आप यहां देख पा रहे हो, ठीक है। इसी की मदद से हम यहाँ पे फोटो की क्वालिटी को इंक्रीज करेंगे, 8K में कन्वर्ट करेंगे। इवन आप 8K से भी ज़्यादा अपने फोटो की क्वालिटी को इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है। लेकिन उससे पहले ना आपको यहाँ पे एक अकाउंट बनाना होगा, जो कि बनाना काफ़ी आसान है। आपको यहाँ पे एक साइन अप का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली से आप इसके ऊपर क्लिक कर दो। यहाँ आप क्लिक करोगे then आपको एक कंटिन्यू विथ गूगल का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके डिवाइस में जितना भी ईमेल आईडी होगा वो सारा यहाँ पे आ जाएगा। अब इनमें से आप किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड सेलेक्ट करने से ही आपका अकाउंट बन जाएगा। लाइक आप यहाँ देख पा रहे हो, सिर्फ आपको यहाँ पे एक बार कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है एंड जो आपका स्क्रीन का लॉक होगा, लाइक मेरा फिंगरप्रिंट है तो मैं यहाँ फिंगरप्रिंट दे दे रहा हूँ, आपका अगर पैटर्न वगैरह होगा तो वो आप यहाँ पे दे देना, ठीक है। तो आप यहाँ पे मतलब ये प्रोसेस करके सिर्फ आपका जो अकाउंट है वो बन चुका है। अब जस्ट आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। ओके, तो इतना सिंपल है यहाँ पे अकाउंट बनाना। अकाउंट बन गया। अब उसके बाद हम इस इनहेंस की टूल की मदद से अपने फोटो की क्वालिटी इंक्रीज कर सकते हैं। तो सिंपली से आप इसके ऊपर क्लिक कर दो, इनहेंस के ऊपर। इनहेंस के ऊपर क्लिक करो, एक नया पेज ओपन हो जाएगा जहां पे आपको ड्रैग एंड ड्रॉप का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, जैसे कि मैं जूम करके दिखाता हूँ ये वाला, ठीक है। तो इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ आप क्लिक करो then आपका जो गैलरी होता है वो ओपन हो जाएगा। Then यहाँ से आप अपना जो फोटो है जिसका क्वालिटी आप इंक्रीज करना चाहते हो उस वाले फोटो को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे इस वाले फोटो का क्वालिटी इंक्रीज करना चाहता हूँ तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे फोटो सेलेक्ट किया, उसके बाद थोड़ा सा हमें सिर्फ वेट करना होगा, then यहाँ पे अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और ये अपलोड हो चुका है, ठीक है। आप यहाँ पे देख पा रहे हो अपलोड हो गया है।
मैंने यहाँ पे एक नॉर्मल सा फोटो को सेलेक्ट किया है जिसमें कि बाइक वगैरह सनसेट वगैरह है, थोड़ा अच्छा सीन है, ठीक है। तो इसी तरीके से आप भी कोई एक अच्छा सा फोटो को यहाँ पे ऐड करना जो देखने में थोड़ा सही लगे। ओके, जरूरी नहीं है कि बाइक होना चाहिए, जरूरी नहीं है सनसेट होना चाहिए, जैसा आपका फोटो उस तरीके से अपलोड कर दो, सभी कोई क्वालिटीज ये इंक्रीज कर देता है, ठीक है। तो जस्ट यहाँ पे आपको फोटो को अपलोड करना है, फोटो अपलोड हो गया। अब उसके बाद यहाँ पे नीचे में आपको अप स्केलिंग फैक्टर दिखेगा, जिसकी मदद से आप यहाँ पे ये डिसाइड कर सकते हो कि आप अपने फोटो का क्वालिटी कितना इंक्रीज करना चाहते हो। अगर आप टू एक्स इंक्रीज करना चाहते हो, मतलब दुगना बढ़ाना चाहते हो, तो टू एक्स को सेलेक्ट कर सकते हो, फिर फोर एक्स है, फिर एट एक्स भी है एंड यहाँ पे सिक्सटीन एक्स भी है। तो हम तो यार सबसे ज़्यादा इंक्रीज करना चाहते हैं, मतलब जितना अच्छा है इंक्रीज हो जाए उतना अच्छा है, ठीक है। तो हम सिक्सटीन एक्स को सेलेक्ट कर लेते हैं। सो इसे आपको सेलेक्ट कर लेना, फिर आपको यहाँ पे इनहेंस का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा देर तक वेट करना होगा, ये इनहेंसिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है, लाइक आप देख पा रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, ज़्यादा नहीं, एक मिनट के अंदर अंदर ही आपका फोटो का क्वालिटी ये इंक्रीज करके दे देता है, ठीक है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे सिर्फ वेट कर लेते हैं। सो, आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ टाइम तक हमने वेट किया एंड उसके बाद ये जो है हमारा इनहेंस होके प्रोसेस होके यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अब इसका रिजल्ट देखने के लिए आप इसके ऊपर क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे आप क्लिक करोगे देन आप देख पाओगे यहाँ पे ये जो फोटो है वो आ चुका है। और अगर मैं इसकी बिफोर की बात करूँ तो इसके ऊपर आप क्लिक करना, बिफोर आपको यहाँ पे दिख जाएगा, देख सकते हो, और ये आफ्टर, ठीक है। मतलब ये क्वालिटी इनहेंस हो गया है बट उतना ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुआ है कि मज़ा ही आ जाए। तो अब आप यहाँ पे क्या करो, आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करना एंड इसे आप यहाँ पे डाउनलोड कर लो, ठीक है। मतलब इसके ऊपर क्लिक करो तो डाउनलोड हो जाएगा। ओके, डाउनलोड हो गया। अब इसको आप यहाँ पे कर लो बैक। ओके, आपको बैक कर लेना है। मतलब यहाँ पे क्वालिटी तो काफ़ी इंक्रीज हो गया, आप देख पा रहे हो, ठीक है। ये बिफोर और ये आफ्टर काफ़ी अच्छा हो गया है, बट हम चाहते हैं कि इसका क्वालिटी और इंक्रीज हो तब जाके मज़ा आएगा। तो और इंक्रीज करने के लिए आपको ना यहाँ पे जस्ट बैक कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद फिर से आपको अप स्केल एंड इनहेंस के ऊपर आ जाना है एंड यहाँ पे ये जो सेम स्टेप है वही आपको करना होगा, ठीक है। तो ड्रैग एंड ड्रॉप के ऊपर क्लिक करना, बट अभी आपको वो वाला फोटो को सेलेक्ट करना है जो अभी हमने एडिट किया है, जिसका क्वालिटी हमने इंक्रीज किया है, ठीक है। तो इसको आपको सेलेक्ट कर लेना, फिर आपको यहाँ पे स्केलिंग का फैक्टर मिलेगा जिसमें कि आपको फिर से सिक्सटीन एक्स को सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। सेलेक्ट कर लेने के बाद आपको यहाँ पे एक इनहेंस का ऑप्शन दिख जाता है, फिर से आप इसके ऊपर क्लिक कर दो। मतलब सेम प्रोसेस को आप यहाँ पे एक दो बार कर दोगे ना तो फोटो का क्वालिटी लिटरली काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ, फिर से ये इनहेंस हो रहा है, थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। सो अगेन यहाँ पे प्रोसेसिंग कंप्लीट हो चुका है एंड मैं इसके ऊपर क्लिक करके दिखाऊं देन आप देख सकते हो अभी कितना ज्यादा फोटो का क्वालिटी इंक्रीज हो गया है। आप यहाँ पे देख पा रहे हो कितना कमाल का लग रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप यहाँ पे अपने फोटो की क्वालिटी को इंक्रीज कर सकते हो। मैं आपको एक बार बिफोर दिखाता हूँ अपने गैलरी को ओपन करके।
ये देखो आप बिफोर बिल्कुल नॉर्मल सी है, ठीक है। वहीं अगर मैं यहाँ पे आपको आफ्टर दिखाऊं इस वेबसाइट वाला, आप देख पा रहे हो बिल्कुल शार्पन हो चुका है, बिल्कुल सारा यहाँ पे एचडीआर वगैरह पूरा मतलब कि मस्त हो चुका है क्वालिटी, ठीक है। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए यहाँ पे फिर से आप डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना, फिर डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देना एंड डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देना, ठीक है। मतलब डाउनलोड के ऊपर क्लिक करने से सेव हो जाता है, ओके। तो इस तरीके से इस वेबसाइट का यूज़ करके आप अपने फोटो की क्वालिटी को इन्हेंस कर सकते हो। मैं फिर से आपको बोल रहा हूँ, ये प्रोसेस आप एक बार और अगर करोगे ना तो इसका क्वालिटी और इंक्रीज हो जाएगा। तो अगर आप सेटिस्फाई नहीं हो रहे हो एक बार में, दो बार में, तो तीन बार, चार बार, जितने बार आप करोगे उतने बार आपका फोटो का क्वालिटी इंक्रीज कर देगा, ठीक है। तो I hope आपको सारा स्टेप समझ आ चुका है कैसे करना है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहो और खुशियां बांटते रहो।